Good morning friends, जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था, मिस नी जुहोंगी से कह रही होती है कि तुम्हारे लिए ये सब बहुत ही आसान होगा, पर तुमने मुझे धोखा दिया था। अब आगे जहां इस एपिसोड की शुरुआत में हमें कुछ साल पहले का समय दिखाया जाता है, तभी वहां जुहोंगी मिस नी से कह रहा होता है कि मुझे एक बार यह सब समझाने का एक मौका तो दो, मेरे पास और कोई भी रास्ता नहीं बचा था टाई डीमन सेक्ट में शामिल होने के अलावा। अब यह सुन मिस नी काफी ज्यादा गुस्सा होते हुए कहती है कि तुम्हें पता भी है तुम कह क्या रहे हो। अब इतना कह वो सीधा जुहोंगी पर अटैक कर देती है और कहती है तुमने मुझे टियानलैंड सेक्ट में जाने को कहा एक पावरफुल इमॉर्टल बनने के लिए, और तो और तुमने मुझे यह भी कहा कि तुम्हारी मेडिकल स्किल काफी अच्छी है, इसलिए तुम किसी अन्य इमॉर्टल सेक्ट में शामिल हो सकती हो, पर तुमने अपना वादा तोड़ दिया कि हम एक हो सकते हैं, हमेशा एक दूसरे के साथ रह सकते हैं, पर तुम अब एक डीमन सेक्ट में शामिल हो, एक डीमन ही बन गए हो। और मिस नी यह सब कहते कहते ही गुस्से में जुहोंगी पर अटैक पर अटैक कर रही होती है, पर जुहोंगी सिर्फ उन सभी अटैक को डिफेंड करते हुए मिस नी को अपनी बातें समझाने की कोशिश कर रहा होता है कि मैं एक इमॉर्टल बनने के लिए टियानलैंड सेक्ट में गया था, लेकिन उन लोगों ने मुझे अस्वीकार कर दिया और कहा तुम एक इमॉर्टल बनने के लायक नहीं हो। तभी कुछ दिनों बाद ताई यिन डीमन सेक्ट मुझसे मिलने के लिए आया तो मैं खुद को रोक ही नहीं पाया उनके सेक्ट में शामिल होने से। अब यह सुन मिस नी काफी गुस्से में जुहोंगी पर अपनी स्वॉर्ड से अटैक कर देती है, पर इस अटैक से बचने के लिए जुहोंगी अपने आगे एक शील्ड बना लेता है, पर मिस नी उस शील्ड से टकरा काफी दूर उड़ जाती है, जहां यह देख जुहोंगी घबरा जाता है और मिस नी को बचाने के लिए उसके पास चला जाता है, पर मिस नी काफी ज्यादा गुस्से में होने की वजह से उसे एक किक मार दूर फेंक देती है और उससे कहती है क्या तुम्हें याद नहीं उन डीमंस ने ही मेरे पूरे नी फैमिली को रातों रात तबाह कर दिया था, इसलिए मैं उन सभी डीमंस से काफी ज्यादा नफरत करती हूँ और मैंने कसम भी खाई है कि मैं एक भी डीमन को जिंदा नहीं छोड़ूंगी, और फिर भी तुमने मुझे धोखा दिया, उस डीमन सेक्ट में शामिल होकर खुद एक डीमन बन गए। अब यह सुनकर जुहोंगी उससे कहता है अगर तुम मुझे भी मारना चाहती हो तो मार डालो, मैं तुम्हारे हाथों खुशी खुशी मरने के लिए तैयार हूँ। जिस पर मिस नी कहती है तो ठीक है, अब मैं तुम्हें मार ही डालूंगी। जहाँ अब मिस नी अपने स्वॉर्ड को थोड़ा सा जुहोंगी के अंदर घुसा देती है, पर वो उसे जान से नहीं मार पाती क्योंकि वो अभी भी कहीं ना कहीं उससे प्यार करती थी। तभी अब मिस नी वहाँ से जाते जाते जुहोंगी से कहती हैं कि अब मेरा तुमसे कोई भी लेना देना नहीं है, इसलिए दोबारा फिर कभी मेरे सामने मत आना, नहीं तो मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी।
इतना बोल वो वहाँ से चली जाती है, जहाँ अब जुहोंगी थोड़ा घायल होने की वजह से नीचे गिर जाता है। तभी अब प्रेजेंट टाइम में जुहोंगी मिस नी से कहता है कि हम इतने सालों से इस बात को लेकर इतने उलझे हुए हैं, लेकिन फिर भी एक दूसरे को नहीं छोड़ सकते। और कुछ समय पहले डीमन गॉड ने एक इल्यूजन बना तुम्हारे सामने मुझे जान से मारने का नाटक किया था, तो उस समय तुमने मेरे लिए डीमन गॉड से रिक्वेस्ट की थी कि वो मुझे ना मारे, और भले ही तुम डीमन से नफरत करती हो पर मुझसे नहीं, और अगर ऐसा होता तो तुम कभी भी डीमन गॉड से मुझे ना मारने को नहीं कहती। तभी अब सुबह होने के बाद हम वांग और चैंग को एक साथ इस सेक्ट से वापस जाते हुए देखते हैं, जहां आप सभी को चैंग की ऐसी हालत देख समझ आ ही गया होगा कि उसकी ऐसी हालत इमॉर्टल किंग के हाथों पीटने की वजह से हुई है। तभी अब वो दोनों जाते जाते आपस में बात कर रहे होते हैं, जहां चैंग वांग से कहता है कि तुम्हें याद है मिस नी ने तो हर एक डीमन को जान से मारने की कसम खाई थी, तो फिर उसे एक ह्यूमन डीमन से प्यार कैसे हो सकता है। जिस पर वांग कहता है कि ये कोई नई बात नहीं है, ऐसा होता ही रहता है। तभी अब चैंग कहता है ऐसा लगता है कि मिस नी इसलिए हमेशा से ही किंग सेक्ट को प्रोटेक्ट करते आ रही है और वो झू फैमिली का विशेष रूप से ख्याल भी रखती है, तो क्या ऐसा हो सकता है झू यान जू होंगी का ही वंशज हो। अब यह सुन वांग कहता है तो फिर नी तियानबा भी नी फैमिली का वंशज ही होना चाहिए, जिस कारण मिस नी नी तियानबा से जुड़ी हुई है, तो फिर मिस नी की तरह ही जू होंगी भी मिस नी की फैमिली को प्रोटेक्ट करता ही होगा। अब यह सुन चैंग कहता है कि हाँ, वो सभी लोग आपस में जुड़े हुए हैं और एक दूसरे के वंशजों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, और शायद इसलिए ही जुहोंगी ने नी तियानबा के कहने पर प्रिंसेस यूनी को पकड़ नी तियानबा के हवाले कर दिया होगा, जिस कारण अब प्रिंसेस यूनी काफी खतरे में है। इसलिए हमें अब बिना कोई देरी किए हुए सीधा प्रिंसेस यूनी को बचाने के लिए जाना चाहिए। तभी अब दोनों काफी तेजी से आगे की ओर निकल जाते हैं। तभी अब कुछ देर बाद हम वांग के पीछे जिन्यू सेक्ट के मास्टर झांग के दो बर्ड को देखते हैं, जिन दोनों बर्ड्स को मास्टर झांग ने ही वांग को ढूंढने के लिए भेजा था। अब उन दोनों बर्ड्स को वांग मिल जाने के बाद उनमें से एक बर्ड दूसरे बर्ड से कहता है कि यह बर्ड जाकर मास्टर झांग को बता दो कि हमें अब वांग का पता चल चुका है। तभी अब उनमें से एक बर्ड वहां से चला जाता है, जहां अब वांग और चैंग की नजर उस बर्ड पर पड़ जाती है। अब यह देखकर चैंग कहता है अब ये क्या मुसीबत है, ये बर्ड तो जिन्यू सेक्ट के मास्टर झांग का है, अब यह सुन वांग कहता है, मुझे नहीं पता था मास्टर जांग अभी भी हमारे पीछे पड़े हुए हैं, पर चैंग क्या तुम्हें भूख लगी है? अब यह सुनकर चैंग उससे कहता है, क्या तुम वही करना चाह रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ? जिस पर वांग मुस्कुराते हुए चैंग को थोड़ा आगे बादलों के पास जाने को कहता है। तभी अब इधर उस बर्ड को वांग और चैंग कहीं दिखाई नहीं दे रहे होते हैं, पर तभी अचानक से वांग उन बादलों से बाहर आ सीधा उस बर्ड पर अटैक कर उसे दूर फेंक देता है, जहां अब वांग चैंग के ऊपर ही बैठ जाता है। तभी अब हम देखते हैं कि उस बर्ड को काफी तेज गुस्सा आ जाता है, जिस कारण वो अपनी स्पिरिचुअल बॉडी को बाहर निकाल सीधा वांग पर अटैक पर अटैक करना स्टार्ट कर देता है। पर वांग उन सभी अटैक से अपनी शील्ड की मदद से बच जाता है, जहां अब वांग भी अपनी स्वॉर्ड को बाहर निकाल सीधा उस बर्ड के पास जा उस पर अटैक पर अटैक करना स्टार्ट कर देता है, जिस कारण वो बर्ड उससे दूर भागने लगती है। पर तभी अब वांग अपनी एक फायर वेपन को बाहर निकाल सीधा उस बर्ड पर अटैक पर अटैक करना स्टार्ट कर देता है, जिस कारण अब वो बर्ड थोड़ा घायल हो जाती है। अब इस मौके का फायदा उठा वांग सीधा उस बर्ड के ऊपर ही कूद जाता है और चैंग भी उसके पास आ उसे पकड़ लेता है। तभी अब कुछ देर बाद हम चैंग को उसी बर्ड को खाते हुए देखते हैं, जहां अब वो वांग से कह रहा होता है कि वांग इसका स्वाद उतना बुरा भी नहीं है और तुमने इसे काफी अच्छे से पकाया है और तुमने इसके लिए इतनी मेहनत की है, तो क्या तुम इसका स्वाद नहीं लेना चाहते हो? तुम भी तो थोड़ा खाओ। जिस पर वांग कहता है, नहीं, मैं जिन्यू सेक्ट के किसी भी बर्ड को नहीं खाना चाहता। अब यह सुनकर चैंग कहता है, मैं तो जिन्यू सेक्ट के बर्ड को छोड़ और किसी बर्ड को खाना ही नहीं चाहता हूँ। आखिर उन्हें भी तो पता चले हमारा पीछा करना इतना आसान है क्या? उन्होंने तियानलैन सेक्ट के डिसाइपल को धमकाने की आखिर हिम्मत कैसे की? अब यह सुनकर वांग चैंग से कहता है कि हाँ, तुमने बिल्कुल सही कहा। तभी अब हमें जिन्यू सेक्ट के मास्टर झांग को दिखाया जाता है, जहां अब वो बर्ड आकर उन्हें सब कुछ बता देता है कि मास्टर झांग हमें वांग का पता चल चुका है। अब यह सुनकर मास्टर झांग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं कि वांग अब तुम मेरे हाथों से नहीं बच पाओगे, अब मैं तुमसे अपना सारा हिसाब का बदला लूंगा। अब इतना बोल वो वांग के पास जाने के लिए वहां से निकल जाते हैं। तभी अब दूसरी तरफ किंग सेक्ट में मास्टर जोयान अब आजाद हो चुके होते हैं, जहां अब उन्हें वांग पर काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है, इसलिए वो अपने दो आदमियों को बुला उन्हें वांग को जान से मारने का ऑर्डर दे देते हैं। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.